कि स्वागत है मेरे सबी दोस्तों का हमारे आज की इस वीडियो में क्रिस्टलोग्राफिय में आगे बढ़ेंगे और ट्विनिंग हम कर रहे थे ट्विनिंग की अब ये वीडियो है टाइपस ऑफ ट्विनिंग अभी तक हमने ट्विनिंग की डैफिनिशन देखी टुइन से कुछ तर्म सब्येएं आज हम क्या देखेंगे टाइपस औफ टुनिंग कितने तरह की होती है फिस में हमारे कुछ ट्विन्स हैं गुरे olsun गया है है सबसे पहले contact twins तेखो contact twins में क्या है जो हमारे दो हाफ होंगे हमारे मनलब यानि की जो दो crystal होंगे वो जुड़े होए होंगे यानि वो कुछ crystal points share करेंगे crystal point जिस plane पे share करते हैं उस plane को या उस surface को हम सब्सक्राइक को कुछ दूढ़े होंगे और जो जो हमारे crystal से वो जूड़े होए होंगे और बराबर हिस्सों में divided होंगे और यह नहीं चुड़े होंगे और जो जुड़े होंगे composition surface में और जो composition surface कैसे होंगे plane composition surface होंगे यह था हाफ्स are united by the plane composition surface such that एक हिस्सा जो है दूसरे की mirror image होगा that one part is the mirror image of the other जो दो क्रिस्टल है हमारे आधे आधे यानि कि जो दो crystal है वो जुड़े होगे plane composition surface से कैसी composition surface plane ठीक है और इस तरीके जुड़े होंगे कि दोनों जो है दूसरे की mirror image होंगे तो ऐसे twins को हम बोलते हैं contact twins ठीक है इस एक्जामपल है फ्लेज्योक्लेज क्वार्ड जिप्सम स्पाइनल और्फोक्लेज एट्सेटरा ठीक है फिर आता पैनेट्रेशन ट्विंस अब पैनेट्रेशन ट्विंस में क्या होता है यह भी जो हमारे दोनों क्रिस्टल होते हैं जुड़े होए होते हैं composition surface से लेकिन कैसे composition surface यहां पर composition surface plane ना होके irregular होता है किसी भी तरीकी का होता है plane नहीं होता तो तब हम कहते हैं उस तब हम उन twins को बोलते है penetration twins ठीक है the twin appears as the individuals were crossing each other मालो एक crystal यह है और दूसरे crystal ऐसे गया तो इसने इसको cross कर दिया ना तो हम बोलने कि इसमें हमें जो twin है वो इस तरीके से दिखते हैं जैसे कि individual यानि कि जो अलग-अलग crystal थे वह एक दूसरे को cross करते हुए नजर आते हैं इसका एक्जामपल है इस चौरोलाइट एस टी ए यू आरो एल आई टी पाइराइट फ्लोराइट और्थोकलिस मुझे नहीं पते सो क्या प्रोनाउंस करते हैं वह तो गूगल से पूछ ले ना ठीक है इस चौरोलाइट या इस चौरोलाइट ज है रिपीटेड ट्विइन्स रिपीटेड ट्wnस की अगर हम बात करें छिक पॉली सिंथेटिक और छिन्जेंट है घंट है और से मीट्रकर ऑर सॉइकली Deaf Zach है twin planes does not remain parallel but tends to produce circular form यह दुनों parallel नहीं रहते हैं बट circular form produce करने की कुशिश करते हैं ठीक है तब हम इनको कहते है symmetrical और cyclic twin इनको हम mimetic twin के नाम से भी जानते है M I M E T I C twin ठीक है ऐसी tuning क्या होता है such tuning imparts higher grade of symmetry than that of individuals ठीक है जो हमारी ऐसी tuning होती है वो हमें higher grade of symmetry provide करती है और इसके example है Aragonite appears to be hexagonal जो Aragonite है वो हमें hexagonal लिखता है और अगर हम बात करेंगे रुटाइल के case में cyclic twin को हम जैनी क्यूलेट बोलते हैं G E N I C U L A T E जैनी क्यूलेट twin बोलते हैं और gypsum के case में हम cyclic twin को नाम देते हैं butterfly twin दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट करना मिलते हैं अंगली वीडियो में धन्यवाद